हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आज इस वीडियो में हम पढ़ेंगे वर्ण विचार। यह है Hindi व्याकरण का पार्ट दो है। पार्ट एक का वीडियो ऑलरेडी मैं अपलोड कर चुकी हूँ, इसका लिंक ऊपर चेक कर सकते हैं। सो, इसमें हम शुरुआत करते हैं सबसे पहले वर्ण से। वर्ण क्या होता है? भाषा की सबसे छोटी इकाई वर्ण कहलाती है। आपको ये तो पता ही है, इंग्लिश में हमारे पास होते हैं letters like A B C और डी, ठीक है ना। इन्हीं से, इन्हीं लेटर्स को मिलके ए से जेड तक हमारे पास लेटर्स होते हैं और इन्हीं लेटर्स के मिलने से डिफरेंट वर्ड्स बनते हैं। ऐसे ही Hindi में भी हमारे पास लेटर्स को हम बोलेंगे वर्ण, ठीक है। सो वर्ण जो है वो Hindi में भाषा की सबसे छोटी इकाई, मतलब जिसको कंबाइन करके हम डिफरेंट वर्ड्स बनाते हैं, वो होते हैं आपके वर्ण। अब Hindi में कितने वर्ण होते हैं? चवालीस, फोर्टी फोर वर्ण, फोर्टी फोर वर्ण होते हैं Hindi में। और वर्णों के समूह को, यानी कि जब वर्ण एक दूसरे से मिलते हैं, उस व्यवस्थित समूह को हम बोलते हैं वर्णमाला, ठीक है। अब Hindi की वर्णमाला कौन सी है? उसमें दो चीज़ें हमारे पास आती हैं, एक है स्वर और दूसरा है व्यंजन। स्वर जिनका उच्चारण स्वतंत्र रूप से हो सकता है, that means किसी और किसी भी चीज़ की हमें ज़रूरत नहीं होती उनके उच्चारण के लिए। Hindi में ग्यारह स्वर हैं, ग्यारह मतलब इलेवन। कितने स्वर हैं? ग्यारह स्वर हैं हमारे पास Hindi में। आप देख सकते हैं आपके सामने अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, री, ए, आई, ओ, औ, ये हमारे पास ग्यारह स्वर हैं। उसके बाद Hindi में तैतीस, थर्टी थ्री व्यंजन हैं। कितने व्यंजन हैं? थर्टी थ्री व्यंजन हैं। क, ख, ग, घ, ड, च, छ, ज, झ, ञ, ट, ठ, ड, ढ, ण, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, श, स, स, ह, ये सारे हमारे पास व्यंजन हैं। तो स्वर क्या होते हैं? स्वर, स्वरों का उच्चारण स्वतंत्र रूप से किया जाता है, किसी और चीज़ की या किसी और वर्ण की हेल्प नहीं चाहिए होती स्वरों को अपने उच्चारण के लिए। इन्हें बोलते समय मुख से हवा बिना किसी रुकावट के निकलती है। जब भी हम इन्हें बोलते हैं तो आपके जो मुंह है उससे हवा बिना किसी रुकावट के निकलती है। Hindi भाषा में ग्यारह, इलेवन जो है वो स्वर होते हैं। ये दो तरह से लिखे जाते हैं अपने मूल रूप में, जैसे अ, आ, इ, ई आदि, और या फिर मात्रा। या तो आप सीधा अ, आ ये यूज़ कर सकते हो, या फिर मात्राएँ। मात्राएँ जैसे आ की मात्रा, ई की मात्रा। सो दो तरीके से हम स्वरों को यूज़ करते हैं, या तो एज अ वर्ण या फिर मात्रा के रूप में हम भी हम इनको यूज़ कर सकते हैं। स्वर के तीन भेद होते हैं, ह्रस्व, दीर्घ और प्लुत। ह्रस्व स्वर जिनके उच्चारण में सबसे कम समय लगता है, ये चार होते हैं, अ, ई, उ, री। छोटी ई, छोटा उ, री, अ। दीर्घ स्वर जिसके उच्चारण में ह्रस्व स्वर से दुगना समय लगता है, ये सात होते हैं, आ, बड़ी ई, बड़ा उ, ए, ऐ, ओ, औ। ये सात होते हैं, इनके उच्चारण में ह्रस्व स्वरों से दुगना टाइम लगता है। फिर है प्लुत, इनके उच्चारण में ह्रस्व और दीर्घ स्वरों के उच्चारण से तीन गुना तिगुना समय लगता है। जैसे ओम, प्लुत स्वर एक ही है तो प्लुत कितना है? एक, सिर्फ ओम। इसके अलावा हमारे पास होते हैं अनुस्वार। अनुस्वार जिनका उच्चारण नाक से होता है, नाक, और अनुनासिक जिनका उच्चारण नाक और गले दोनों से होता है। अनुस्वार जिनका सिर्फ नाक से होता है, जैसे इनमें आती है बिंदी, कंगन, दंगल, जंगल। ऐसे अनुनासिक जिसमें नाक और गला दोनों से उच्चारण होता है, जैसे चांद, आंगन, ये सब अनुनासिक होते हैं। अब हमने पहले किया था कि हम दो तरह से स्वरों का प्रयोग कर सकते हैं। एक पूरा का पूरा आप उसको स्वर को यूज कर सकते हो, जैसे आम, आग, या फिर आप उनकी मात्रा को भी यूज कर सकते हो। ठीक है, इसमें अ की कोई मात्रा नहीं होती, जो अ है आपका, अ की कोई मात्रा नहीं होती है अ स्वर की। इसके अलावा जितने भी आपके स्वर हैं सबकी मात्राएं होती हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं, आ की मात्रा काला कपड़ा, ई छोटी ई की मात्रा, छोटी ई की मात्रा आगे से ऐसे, बड़ी ई की मात्रा पीछे होती है, लाइक this. मिठाई, बड़ी की मात्रा सीख, सीमा, ऊ की मात्रा, सो ऊ की मात्रा कैसे होगी, छोटे की ये होती है और बड़े की ये, ठीक है। सो जैसे कुली कुम्हार, छोटे ऊ की मात्रा, चूना और चूरमा बड़े ऊ की मात्रा, री की मात्रा, री की मात्रा नीचे से होती है आपकी, जैसे कृषि, कृष्ण, एड़ी, ए की मात्रा, ए की मात्रा ऐसे, और ऐ में हमारे पास दो हो जाती हैं ऐसे, ठीक है। ठेला, इसके अलावा हमारे पास है ओ ओ की मात्रा जैसे ये है, और औ। गोरा, गोदाम, ये है ओ की मात्रा। कौन, ये है औ की मात्रा। फिर इसमें हमारे पास आता है व्यंजन। व्यंजन जो स्वतंत्र नहीं होते, स्वतंत्र मतलब किसी और की ज़रूरत पड़ती है इन्हें इन्हें बोलने के लिए स्वरों की ज़रूरत पड़ती है। ये इंडिपेंडेंट नहीं है। ये होते हैं हमारे पास तैतीस, थर्टी थ्री। संयुक्त व्यंजन संयुक्त व्यंजन क्या होता है? संयुक्त मतलब दो तीन चीज़ों के कॉम्बिनेशन। सो दो भिन्न व्यंजनों के मेल से जो बनता है वो होता है संयुक्त। भिन्न मतलब डिफरेंट, दो डिफरेंट डिफरेंट व्यंजनों को कंबाइन करके जो बनता है वो होता है आपका संयुक्त व्यंजन। जैसे क्ष, ज्ञ, त्र और श्र। श्र शिक्षा, क्ष कैसे बनेगा? क और श से। ऐसे ज्ञ, ज और य से। त और र मिलके बनेगा त्रिशूल और श और र को मिलके बनेगा श्र। फिर है द्वित्व। द्वित्व मतलब दो समान, दो सेम सेम जो व्यंजन है उनको मिलाकर ये बनता है। जैसे च, आधा च और पूरा च, कच्चा, थप्पड़, जैसे ये हो गया आपके पास आधा ज और ज, लज्जा, पक्का। सो इसमें क्या हो रहा है? एक आधा और एक पूरा, दोनों के दोनों व्यंजन कंबाइन हो रहे हैं। फिर नेक्स्ट दो अलग अलग व्यंजनों के मेल से बनता है। जैसे एक, बट एक आधा आता है हमारे पास, एक पूरा। जैसे च और छ, स्वच्छ, प्यारा, प और य, त और य से त्योहार, क्यारी। ठीक है, ये हमारे पास हो गया संयुक्ताक्षर। संयुक्ताक्षर। सो संयुक्त व्यंजन, द्वित्व व्यंजन। संयुक्त क्या था? दो भिन्न व्यंजनों के मेल से जो बनता है। द्वित्व जो दो सेम एक जैसे व्यंजनों के मेल से बनता है। संयुक्ताक्षर जो अलग अलग व्यंजनों के मेल से बनता है। इसके अलावा हमारे पास र के विभिन्न प्रयोग हैं। इसमें हमारे पास कई तरह की मात्रा है। जैसे ये एक ये मात्रा है जिसमें र स्वर रहित होता है। वर्षा, धर्म, ये सब इस मात्रा से बनते हैं। इसके अलावा हमारे पास एक मात्रा कौन सी होती है? ये लाइन जिसमें नीचे आती है। ठीक है, जैसे क के नीचे लाइन, क्रम। और एक और मात्रा होती है इसमें ये नीचे जिसमें आते हैं, जैसे ट्रक।
ट्रक। फिर री की मात्रा आती है, र की मात्रा, जैसे ये आपकी हो गई ये ऋण या ऋषि, ये मात्राएँ भी इसमें हम लेते हैं। लास्ट टॉपिक जो हमारा है आज का वो है वर्ण विच्छेद। विच्छेद मतलब अलग अलग करना। विच्छेद क्या होता है? अलग करना। That means जो अगर हमारे पास कोई वर्ड है उसके अंदर स्वर और व्यंजनों को अलग अलग करके हम लिखते हैं। जैसे माता, म, आ, त, आ। आ की मात्रा है ना, तो इसलिए आ हमने लिया है। अंगूर, अब इसमें क्या है? अंग, अ और ऊपर बिंदी है तो अंग। अब बड़े की मात्रा है तो उ, फिर क्या है? र, और र के साथ में हमारे पास आएगा अ, क्योंकि इस अंदर लास्ट में कोई मात्रा नहीं है तो र, अ। ट्रक, ट, र र के साथ अ, क, अ, ऐसे हम वर्ण विच्छेद करके लिखते हैं इसमें। इस पाठ की एक्सरसाइज भी देख लेते हैं। निम्नलिखित शब्दों में उच्चारण के अनुसार अनुस्वार और अनुनासिक चिन्ह लगाइए, यानी कि आपको कहीं पर चंद्र बिंदु लगाना है और कहीं पर बिंदु। तो ये आप देख सकते हैं, आनंद, आँगन, कंघी, सितंबर, ऊंट, खांसी, अंगीठी, संतरा, कंगारू, पांच, बंदूक, चांदी। आ के उच्चारण वाले पांच अंग्रेजी शब्द बनाइए। मॉल, ऑफिस, डॉक्टर, बाल, काफी। निम्नलिखित संयुक्ताक्षरों में ऐसे दो दो शब्द बनाइए जो पाठ में न आए हो। संयुक्त और द्वित व्यंजनों वाले शब्द छांटकर अलग अलग स्थान पर लिखिए। संयुक्त व्यंजन कक्षा, श्रम, त्रिकोण, अज्ञान। द्वित व्यंजन अम्मा, कच्चा, गत्ता, रसगुल्ला। फिर ये है वर्ण विच्छेद, दशहरा, कलाकार, ट्रक, गांधी, मर्म, श्रुतलेख, व्यंजन, संयुक्त व्यंजन, ऋषि, चित्रकार। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इसे लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। धन्यवाद।